क्या नरेंद मोदी ने अपने किसी इंट्रिव्यू में प्रियंका गांधी के लिए बेटी शब्द का इस्तमाल किया था दूरदर्शन को दिये इंट्रिव्यू में खास मुलाकात में मोदी ने कहा था कि प्रियंका उनके लिए बेटी जैसी है बता जा रहा है कि दूरदर्शन ने मोधी के इंट्रिव्यू का वो हिस्सा हटा दिया था इस वीच प्रियंका ने तल्क लेजे में कहा है कि वो राजीव गांधी की बेटी है मैं राजीव गांधी की बेटी हूँ दुनिया जानती है कि प्रियंका राजीव गांधी की बेटी है लेकिन दुनिया ये नहीं जानती है कि गांधी परिवार पर दिन में पांच बार बरसने वाले नरेंद्र मोदी ने एक इंट्रिवार दूर दर्शन does not operate independently and the ministry may claim that they've kept it at an arm's distance who has been censoring all this? why was it aired after three days? and what is censorship about? these are things on which the Congress-led UPA has to answer हर मोर्चे पर Congress Party की धजजियां उड़ाने वाले मोदी की ये बात Congress को हजम नहीं हुई P. Chitambaran ने प्रियंका के प्रति मोदी की भावना को उलट कर रख दिया मतलब ये कि मोदी में प्रियंका के पिता की पात्रता नहीं है कि राहुल और सोनिया के हर वार पर पलटवार करने वाले मोदी प्रियंका की हर चोट पर चुप रहे है